चलिए Jaipur से खबर आ रही है। इस बीच ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह गुलिया का मिशन इंफ्रैंट्री डे पर एक लाख पच्चीस हजार कदम चलने का संकल्प लिया। ब्रिगेडियर गुलिया सिंह रेजिमेंट के अनुभवी सैनिक एक लाख पच्चीस हजार कदम चलकर मनाएँगे infantry डे। पिछले साल 2023 में लिया था एक लाख कदम चलने का संकल्प। जवानों के देश के प्रति समर्पण और त्याग को सम्मान देने के लिए लिया गया है संकल्प। तो एक लाख पच्चीस हजार कदम चलकर infantry डे मनाया जाएगा। हमारे साथ प्रीति Jaipur से लाइव जुड़ गई हैं, सीधा रुख करेंगे प्रीति का। प्रीति, आ, क्या जानकारी इसके बारे में? ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह गुलिया का मिशन है infantry डे पर एक लाख पच्चीस हजार कदम चलने का, इसके बारे में बताइए।
देखिए चंद्रश्री, जैसा कि ये सीनियर ब्रिगेडियर जो रिटायर हो चुके हैं अपनी, लेकिन अभी भी इनका संकल्प जो है वो उतना ही मजबूत है। पिछले साल 2023 में जिन्होंने एक लाख कदम चलने का संकल्प लिया था और infantry डे मनाने का जो इनका मजबूत संकल्प है वो इस बार और भी ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग हो जाता है। उनसे ही जानते हैं कि क्या उनका उद्देश्य, क्या वो मैसेज इसके थ्रू देना चाहते हैं। जैसा कि पिछली बार भी आपने संकल्प लिया था, लेकिन इस बार और भी ज़्यादा सवा लाख कदम चलने का आपने संकल्प लिया है, तो फिर इसका उद्देश्य क्या है, क्या मैसेज है?
देखिए, सवा लाख कदम तो मेरी रेजिमेंट से प्रेरित है। गुरु गोविंद सिंह जी ने क्या बोला था? सवा लाख से एक लड़ाऊं तभी गोविंद सिंह नाम कहाऊं। मेरा हर कदम सवा लाख कदम के अंदर गुरु गोविंद सिंह जी की वो जो वाणी थी, जो महावाक्य था, उस वाक्य के साथ चलता है। और दिल के अंदर, दिमाग के अंदर, जब से चाहे रिटायर हुआ हूँ या उससे पहले सर्विस किया है, दिमाग में रेजिमेंट रहती है।
जी देखिए, जैसे कि आ, हम कुछ ही कदम आपके साथ चले हैं, लेकिन फिर भी सांस फूलने जैसी और बहुत सारी दिक्कतें जो है वो फील कर होने लग गई। जैसा कि छिहत्तर साल आपकी उम्र है और ऐसे में कैसे हो पाता है इतना?
छिहत्तर ही तो उम्र है बस, छिहत्तर ही है बस। तो उम्र का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। आप देखेंगे बहुत सारे, चाहे चालीस का हो, पैंतालीस का हो, वो बोलेगा यार मैं बुढ़ा हो गया। आपको कुछ अस्सी नब्बे के मिलेंगे, मैं चल रहा हूँ। तो आदमी के अंदर कभी भी इरादे को मरना नहीं चाहिए। आदमी का ज़मीर कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए और आदमी को सेल्फ रेस्पेक्ट पूरे समय रहनी चाहिए।
जी बिल्कुल, वो जुनून, वो जोश आपकी बातों में ही लग रहा है, हमें फील हो रहा है। ले, ये जो infantry डे को लेकर आपका ये संकल्प है, ये क्यों मनाया जाता है और क्यों लिया है आपने ये संकल्प?
देखिए, infantry डे जो है, इसका दोबारा से सिख रेजिमेंट से बहुत बड़ा ताल्लुक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में फर्स्ट सिख सबसे पहली यूनिट थी जो कि बडगाम के एयरपोर्ट के ऊपर उतरी थी श्रीनगर के इलाके में। अगर वो दो या तीन घंटे और लेट हो जाते तो श्रीनगर आज भारत के पास नहीं होता।
इस तरीके से जब फर्स्ट सिख ने अपना कार्रवाई किया और वहाँ से आगे छिहत्तर किलोमीटर पैदल चल के जब फर्स्ट सिख पहुंची है बारामूला के इलाके में और उस इलाके को भी दुश्मन से बचाया है, तो उस वक्त infantry का, खास करके सिख रेजिमेंट का, ये बहुत बड़ा कारनामा था। उसकी वजह से infantry डे मनाते हैं। मेरी तो रेजिमेंट है,
जी।
प्रीति, ये जानने की भी कोशिश कीजिए कि जो संकल्प इन्होंने लिया है उसमें और इनके साथ कितने सैनिक इस संकल्प में शामिल हो रहे हैं।
infantry हमारे खून में है जी, और खून के अंदर है तो फिर खून तो खोलना चाहिए। कोई भी समय जब भी आप सेना को देखते हो, जवानों को देखते हो खेलते हुए, परेड करते हुए, या फिर ट्रेनिंग के अंदर कोई भी अभ्यास करते हुए, आप उनके जुनून को देखिए infantryman के।
जी। जी।
अभी भी मैं कल परसों सताना सिख के अंदर गया था और मैंने देखा कि उनके जवान जो अपना ट्रेनिंग कर रहे हैं कमांडो वाला, क्या जुनून था। आप उनकी आंखों को देखेंगे, आपको मालूम पड़ जाएगा कि दुश्मन नहीं बच सकता।
बिल्कुल, बिल्कुल, जो बिल्कुल दुश्मन नहीं बच सकता। आपके साथ कुछ और भी जो आपकी टीम है वो भी हमें नजर आ रही है। आपके संकल्प में कौन-कौन आपके साथ है जो आपके साथ पूरा लंबा चलने वाले हैं? और
देखिए, मेरे संकल्प में मेरे साथ सारे हैं, रजनीश, साथ में शेर, पूजा, ठीक है, वो सर ने की वजह से तो मेरा सारा का सारा कार्रवाई हुआ है, ठीक है, राहुल सर की वजह से। एंड वो सभी के सभी वेटरन्स के ओवरऑल उन्होंने परमिशन दिलवाया पदयात्रा के लिए। आगे आ जाओ, शक्ति, एंड शक्ति बहुत अच्छा चलते हैं जी, और इनकी वाइफ डॉक्टर है तो सेहत का भी ख्याल रखती हैं, ज़्यादा खाने को नहीं देती हैं।
<laughs> जी बिल्कुल। तो क्या लगता है कितने, कब से आपने शुरू किया था और कब तक आपका ये संकल्प पूरा हो जाएगा और कितने किलोमीटर की ये यात्रा है?
मैडम, बात यह है कि आज प्रातःकाल बारह बजे शुरू किया और चल रहा है, साढ़े पाँच छः बजे तक, साढ़े छः तक ख़त्म हो जाएगा।
जी।
आज मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है, जिसकी वजह से स्पीड के ऊपर कुछ कुछ असर पड़ा है। तो लेकिन जो मेरे सिख रेजिमेंट के जवान हैं, सुबेदार जितेंद्र और सुबेदार स्वरूप सिंह साहब, ठीक है, इनको देख के ना मेरे को वो जोश आता है कि।
ठीक है, तो प्रीति, बहुत ही अच्छा संकल्प इन्होंने लिया है और सही कहा इन्होंने, उम्र से इसका कोई लेना देना नहीं होता है।